उत्तर विधानसभा के वार्ड क्रमांक 7 बरेला गांव में उतर रहा है वीआईपी गेस्ट हाउस का गंदा पानी। बता दें लालघाटी स्थित बरेला गांव जो कि उत्तर विधानसभा क्षेत्र के वार्ड क्रमांक 7 में आता है, वहीं उससे लगा हुआ ऊपर वीआईपी गेस्ट हाउस बना है जिसमें नालियों के चैम्बर बने हैं। उसका गंदा पानी वहां से उतरकर बरेला गांव की बस्ती में उतर रहा है। जब केकेआर की टीम ने वहां जाकर देखा तो वहां गंदगी पसरी पड़ी थी। वीआईपी गेस्ट हाउस में बने चैम्बरों से वहां पानी आता है। बता दें पानी जो है उसी के ऊपर ईदगाह हिल्स स्थित जो अभी मल्टियां बनाई गई हैं वहां और बरेला गांव में एक दिन बीच जब नल आता है उस दौरान यहां से नालियों का भाव बढ़ने के कारण ये पानी वीआईपी गेस्ट हाउस में बने चैम्बर से ओवरफ्लो होकर नीचे बस्ती में उतरना शुरू हो जाता है, जिसकी शिकायत बरेला गांव के रहवासी कई बार अपने स्थानीय पार्षद से भी कर चुके हैं। कई बार तो सफाई हो जाती है, कई बार उनकी सुनवाई भी नहीं होती। आइए देखते हैं भोपाल से संवाददाता आदिल खान की रिपोर्ट।
आज केकेआर की टीम आ चुकी है उत्तर विधानसभा क्षेत्र के वार्ड क्रमांक 7 बरेला गांव में, जहां पे दिक्कतों का अंबार लगा हुआ है गंदगी के साथ साथ। अभी हम मौजूद हैं बरेला गांव, जो कि वीआईपी गेस्ट हाउस के पीछे साइड में स्थित है। आप देख सकते हैं ये वीआईपी गेस्ट हाउस की दीवार है, जहां से आपको ये एक होल नज़र आ रहा है। इसमें से जो अभी ईदगाह हिल्स पे मल्टियाँ बनाई गई हैं सरकार द्वारा, उस मल्टियों का सीवेज का जो पानी यहाँ पे आता है, चैम्बर बना हुआ है। हर एक दिन भी जब यहाँ पर नल आता है, सीवेज लाइन जब यहाँ से ओवरफ्लो होती है तो वो पानी निकल के यहाँ से इस बस्ती में जाता है इन नालियों के ज़रिए, और ये जाके लोगों के घरों में उतरता है। इससे काफ़ी दिक्कत का सामना करना पड़ता है। अभी यहाँ की कुछ महिलाएं हमारे साथ में मौजूद हैं, चलिए हम उनसे बात करते हैं किस तरह की समस्या का सामना करना पड़ता है उन्हें इस गंदे पानी की वजह से। क्योंकि आजकल देखा जाए तो जिस तरह वैश्विक महामारी कोरोना महामारी हमारे देश नहीं सारे दुनिया में फैली हुई है, वहीं साफ़ सफाई को इतना तवज्जो दिया जा रहा है। इस तरह की गंदगी मचना एक बस्ती में एक बहुत अपने आप में एक दुखद है। चलिए हम जानते हैं, पहले से नाम बता दीजिए आपको।
मिसेस नीतू रायकवार।
नीतू जी, क्या समस्या है इस तरह हम देख पा रहे हैं यहाँ पे होल है, यहाँ से गंदी नालियाँ बनी हुई हैं।
सर ये है ना, जिस दिन नल आते हैं उस दिन ये पूरा सीवेज का पानी आता है। ये घर दिख रहा है तो ये इनके घर में, हमारे घर में से निकल के पूरा बस्ती में से बह के जाता है और कोई सुनवाई नहीं। सबसे कंप्लेंट करी, कोई सुनने तैयार नहीं है, कोई कुछ नहीं करता है इसका।
यहाँ के जो भी पार्षद रह चुके हैं, आपने उनसे शिकायत की है इसकी?
जी की है, बट वो क्या करते हैं, साफ़ करवा देते सीवेज लाइन, उसके बाद एक आध दिन बाद फिर वही समस्या हो जाती है। कुछ उसका परमानेंट इलाज नहीं है कि कुछ हो रहा है। वो अब अभी आप चाहें तो हम घर दिखा सकते हैं, इनके घर में खूब पानी, हमारे घर में भी खूब पानी, अभी भी आप देख सकते हैं।
यहाँ पे जो नल आते हैं क्या रोज़ आते हैं या एक दिन छोड़कर आते हैं?
एक दिन बीच आते हैं, जैसे आज का गैप है तो फिर कल आएंगे वो।
कल आएंगे नल, तो कल फिर वही स्थिति बन जाएगी, जल भराव बन।
जी। जी, कल वही हो जाएगा। सुबह से जो पानी बहना शुरू होएगा, रात के बारह बज जाएंगे बहते बहते वो पानी को।
अभी हमारे बीच एक और महिला मौजूद हैं, चलिए हम उनसे जानते हैं उनकी क्या समस्या है इस गंदे पानी को लेकर के। नाम बता दीजिए आपको।
कविता राजपूत में से।
कविता जी, क्या समस्या आती है कि घर में बच्चे भी होते हैं, इसमें देख पा रहा हूँ अपने बच्चा भी मौजूद है,
सर हमारे यहाँ तो सबसे ज़्यादा सब बीमार पड़ रहे हैं, मेरी मम्मी बीमार पड़ रही है, हमारे घर वाले बीमार पड़ रहे हैं।
क्या उसकी वजह ये क्या नाली का गंदा पानी है?
सांस की प्रॉब्लम हो रही है, मच्छर हो रहे हैं इतने ज़्यादा, ये मच्छर हम पता नहीं कैसे दिन निकालते, इतने मच्छर होते हैं यहाँ पर, बहुत ज़्यादा मच्छर होते हैं पानी से। आज ही बस वो बंद है, नल नहीं आ रहे, नहीं तो रेगुलर आता है वो गंदा पानी। इतनी गंदी उसमें बदबू आती है, बहुत ही गंदी बदबू आती है।
यूँ तो बड़े बड़े दावे किए जाते हैं साफ सफाई को लेकर भोपाल नगर निगम प्रशासन द्वारा, वहीं अगर देखा जाए हर वार्ड में जाकर तो कहीं ना कहीं कोई ना कोई बड़ी समस्या बनी हुई है। जिस तरह भी हम देख पा रहे हैं वीआईपी गेस्ट हाउस से ये गंदा पानी का रिसाव यहाँ पे होता है, जिसके वजह से यहाँ पे लोग बीमार पड़ रहे हैं, मच्छर गंदगी सब उत्पन्न हो रहा है यहाँ से। आपको चलिए मैं आगे और दिखाना चाहता हूँ थोड़ा सा आगे चल के, जिस तरह का एक होल यहाँ पे मौजूद है, एक और होल है वहाँ पे भी आप देख सकते हैं। आपको मैं दिखाना चाहूँगा एक बार, ये कैमरा पर्सन से चाहूँगा ये दिखाएं कितनी गंदगी यहाँ पे मची हुई है। वीआईपी गेस्ट हाउस से यहाँ से गंदा पानी नीचे रिसाव हो रहा है, यहाँ से निकल रहा है और ये पानी निकल के, चलिए मैं आपको आगे और लेके चलता हूँ, दिखाता हूँ किस तरह ये पानी यहाँ से निकल के नीचे पहुँच रहा है। मैं चाहूँगा कैमरामैन से एक बार अभी आप दिखाएंगे नालियाँ यहाँ से, ये पानी कहाँ पे निकलता है, रिसाव हो रहा है। ये आप देखें यहाँ के लोगों ने खुद मजबूरन इस तरह की नालियाँ बना दी हैं क्योंकि पानी उनके घरों में ना जाते हुए ताकि साइड से निकला है, मगर ये पानी है जो बड़े-बड़े पहाड़ को काट देता है। ये नालियाँ क्या लगती हैं उसके आगे। अब हम आपको दिखाना चाहेंगे आगे यहाँ से ये पानी निकल रहा है, पानी निकल के यहाँ से इस तरह से यहाँ के उतर के ये बस्ती में उतरता है। ये आप देख सकते हैं ये जो झाड़ियाँ आ गई हैं, ये झाड़ियों के बीच में एक नाली सी बन गई है, यहाँ से ये पानी उतर के सीधा बस्ती में जाता है। अभी हम बस्ती के ऊपर वाले हिस्से में हैं जहाँ ये वीआईपी गेस्ट हाउस लगा हुआ है। यहाँ से गंदा पानी इस बस्ती में सीधे नहीं उतरता है। ये बस्ती जो है ढाल पे बनी हुई है तो पानी पूरा उतर के नीचे घरों में भर जाता है, इसकी वजह से काफ़ी दिक्कत बनी हुई है यहाँ के लोगों को। अभी हम आपको ऊपर ले चलते हैं वीआईपी गेस्ट हाउस के अंदर, हम आपको वहाँ पे दिखाते हैं वहाँ किस तरह चैम्बरों से पानी निकल रहा है। अब हम आ चुके हैं ऊपर जो स्थित है वीआईपी गेस्ट हाउस, जहाँ पे वो चैम्बर के पानियों का रिसाव नीचे होता है। अभी हम आपको दिखाना चाहते हैं किस तरह गंदगी मची हुई है इन चैम्बर्स के अंदर। ये आप देखें इसमें पूरी गंदगी मची हुई है। जब एक दिन बीच यहाँ पे पानी आता है तो ऊपर से पानी का रिसाव ज़्यादा होता है, तो इसमें चैम्बर में ओवरफ्लो होने के बाद फिर पानी यहीं से नीचे उतरता है। आप देख सकते हैं इस वक्त एक चैम्बर ये भी यहाँ पे खुला पड़ा हुआ है। यहाँ का जितना गंदा पानी है यहाँ से जो गड्ढे बना दिए गए हैं उसके द्वारा नीचे बस्ती में पहुँचता है। बस्ती के से काफ़ी ज़्यादा त्रस्त है इस पानी से। बच्चे, बूढ़े, कोई भी हो, सब अभी इस वक्त यहाँ पे बीमारियों से जूझ रहे हैं इस गंदे पानी की वजह से। मैं आपको आगे जाकर अभी नहीं दिखा सकता हूँ जिस तरह आप कंडीशन देख रहे हैं। यहाँ पे पूरी कीचड़ मची हुई है। चैम्बर का पानी अलग ही साफ नज़र आ रहा है कि पानी ऊपर ओवरफ्लो होकर आता है, इस तरह यहाँ पे कीचड़ मची हुई है। कैमरा पर्सन अमन के साथ मैं आदिल खान, KKR NEWS Bhopal.